हेलो फ्रेंड्स, मैं शताब्दी और Shatabdi Daa Kitchen में मैं अपने सारे दोस्तों का स्वागत करती हूँ।
आज बहुत दिनों बाद एक बंगाली डिश लेके आप लोगों से मिलने के लिए आई हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बंगाली डिश है जिसे मैंने फ़िश के सर से बनाया है। ठंड के सीज़न में पालक के साग में बैगन, मूली, आलू डालकर और जो मछली होती है उसके सर से आप ये वाली रेसिपी बनाएंगे तो घर में सभी को अच्छी लगेगी। एक तो ये बहुत ही हेल्दी डिश है और बहुत ही आसान से बन जाती है और इसमें नमक हल्दी के अलावा कोई भी मसाले का यूज़ नहीं होता है। जो एक बार खाएगा वो बार-बार इसको खाना चाहेगा। तो फ्रेंड्स, चलते हैं Shatabdi Daa Kitchen में और पूरी की पूरी हम सब मिलके रेसिपी देख लेते हैं। जो फ्रेंड्स मेरे चैनल में नए हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए चलते हैं। तो यहाँ मैंने आज चार पांच लोगों के लिए बनाना है, तो मैंने एक ही सर जो है ले लिया है, रुई हो या कातला, उसको मैंने नमक और हल्दी डाल के अच्छे से मैरिनेट कर लिया है। इसको हम तेल में पहले बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये रेसिपी खाने में बहुत टेस्टी होती है, आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इधर देखिए मैंने पालक के साग को छोटे-छोटे पीसेस में काट के अच्छे से धो लिया। इसमें टमाटर, आलू, बैगन, मूली मैंने डाला है और भी कोई अगर आपके पास सब्जी है वो भी आप ऐड कर सकते हैं। कढ़ाई में मैंने तेल ले लिया है और सरसों के तेल से ही ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आपके पास अगर सरसों का तेल नहीं है तो किसी और ऑयल से भी बना सकते हैं, लेकिन अगर सरसों के तेल से बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनती है। अब देखिए ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म करना है, नहीं तो क्या होगा, जैसे ही हम मछली रखते हैं ना तो नीचे से चिपक जाता है। तो जो मैंने मछली के जो एक सर को हाफ हाफ काट लिया था और अच्छे से धो कर मैरिनेट करके रखा था, उसको इस ऑयल में डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना है। उलटते पुलटते दोनों साइड से ही इसको फ्राई करना है। ऐसे फ्राई करना है कि इसको जब मैं तोड़ूँ ना ऐसी इसी में कढ़ाई में, तो ये आराम से टूट जाए। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आप पास ही खड़े होके इसको फ्राई कर लें। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए मछली का जो सर है वो एकदम रेड कलर का हो गया है और इसको मैं अब बीच से तोड़ दूंगी, क्योंकि मछली के सर को अब मैं अलग रख उठा के रखूंगी नहीं, सब्जी जो है इसी में डालकर पकाऊंगी ताकि जो इसका फ्लेवर है ना वो सब्जी को बहुत ज़्यादा टेस्टी बना देता है। आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
ये बंगाली डिश है और बहुत ही टेस्टी बनी है। यहाँ देखिए मैंने पालक के साग को पहले ही आपको दिखाया है, धो के काट लिया है। उसमें मैंने छोटे छोटे मूली, गाजर, टमाटर, आलू और एक दो हरी मिर्च भी मैंने काट के डाली हुई है। बहुत ही टेस्टी ये बनता है। इसको पहले हम कढ़ाई में उसी के ऊपर डाल देंगे और डालने के बाद इसमें कोई भी मसाला हमें यूज़ नहीं करना है। गैस का फ्लेम जो है कम कर देना है, क्योंकि ये सब्जी बिना पानी के ढक के पकने वाली है। तो पूरे को मैंने इसमें डाल दिया है, चार लोगों के लिए सफिशियंट है। इसमें सिर्फ यूज़ करूँगी थोड़ी सी हल्दी और स्वाद अनुसार जो है इसमें ऐड कर देना है नमक। नमक थोड़ा कम ही लीजिएगा, वरना साग जो है बाद में जब ये सूख जाता है ना, कम हो जाता है तो नमक ज़्यादा लगने लगता है। अब हल्दी और नमक को ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें और कोई भी मसाला नहीं डलना है। ये सब्जी ढक के बनेगी और इतनी टेस्टी लगती है, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब मैं इसको ढकूंगी और ढकने के बाद जो है बीच-बीच में इसको एक-एक बार खोल के देखना है और ऊपर नीचे कर देना है, ताकि अच्छे से पालक का साग हो और बैगन हो और मूली गाजर जो भी है वो अच्छे से सीज जाए। इसी तरह से देखिए फिर से दोबारा मैं इसको ढक दूंगी। ऐसे ढक्कन बार-बार खोल के इसको ऊपर नीचे कड़छी जो है चला देनी है। तो करीबन साग को बनने में छः से सात मिनट ही लगे हैं। ये देखिए, देख लेते हैं कि ये उबल गया है कि नहीं, आलू वगैरह ये अच्छे से सीज गया है, पर साग में थोड़ा सा पानी है। इसके लिए क्या करना है, गैस का फ्लेम मैंने थोड़ा बढ़ा दिया है और बढ़ाने के बाद इसको इसी तरह से पकाऊंगी। पकाते पकाते क्या होगा, इसमें जो भी पानी है वो देखिए सूख गया है। जैसे ही थोड़ा सूख जाता है तो समझ लीजिए साग बनकर बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स। इसको गरम चावल के साथ खाइए तो बहुत ही टेस्टी लगता है। अब मैंने गैस ऑफ कर दिया है और इसको मैं सर्व कर लूँगी।
आपको पता ही चल रहा है कि ये साग खाने में कितना टेस्टी बना है और एकदम आसान है। इसको आप एक बार बनाएंगे तो इसके साथ ज़्यादा सब्जियों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें मैंने सारी सब्जियां डाल के इस साग को बनाया है। तो देखिए अब मैं सर्व कर ले रही हूँ। एकदम गर्मा गर्म साग है, चावल बनाइए और उसके साथ ज़रूर सर्व करिए, सबको खिलाइए। आप खुद भी खा के बता सकते हैं कि इसका टेस्ट कैसा है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। आपके लाइक और कमेंट से मुझे अंदर से उत्साह मिलता है। जो फ्रेंड्स आज मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन भी अगर आप प्रेस करते हैं तो जब भी मैं कोई भी नई वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। मेरे चैनल में बहुत सारी चटनियाँ हैं, नॉन वेज है, वेजिटेरियन है, आप जैसी भी रेसिपी चाहते हैं मैंने अपने चैनल में अपलोड कर रखी है, प्लीज़ आप वहां भी जाकर देख सकते हैं। तो चलते हैं फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ आप लोगों से मिलने के लिए आऊँगी।